सो यूएस का जीडीपी डाटा आता है, जीडीपी डाटा भी देखेंगे, यूएस मार्केट कहाँ चल रहा है, global market, gift Nifty, crude oil, bitcoin के साथ साथ अपन डीआईआई एफआई डाटा को भी देखेंगे और उसी के साथ कल बात करेंगे सेंसेक्स में क्या मार्केट में तबाही हो सकती है, कौन से लेवल्स पे हम ट्रेड कर सकते हैं, पूरा डीपली एनालिसिस करेंगे। आपसे वादा किया था गाइस कि मैं नया वीडियो लेके आऊंगा, जैसे ही डाटा आएगा तो आप लोगों के लिए मैं वीडियो बना रहा हूं, तो वीडियो के लाइक की उम्मीद पाँच सौ लाइक की रखता हूं और चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर आप नए हो तो। इसी के साथ साथ सबसे पहले हम बात करेंगे गाइस जीडीपी डेटा क्या आया है। तो जीडीपी डेटा में यहाँ पे जो मुझे दिख रहा है कोई भी जीडीपी डेटा में अनचेंज्ड है गाइस, एक्चुअल यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है वो है अनचेंज्ड, ठीक है ना, वो हमारे लिए अच्छी बात है कि ना नेगेटिव आया ना पॉजिटिव आया, डेटा अनचेंज्ड आया। और इसी के साथ साथ बात करेंगे जॉबलेस डाटा की, वो जॉबलेस डेटा आया गाइस 218 के। ओके गाइस, अब बात करते हैं डीआईआई और एफआईआई डाटा। तो डीआईआई के अंदर यहाँ पे आपको तेजी देखने को मिल रही है, एफआईआई के अंदर भी यहाँ पे आपको छह सौ उनतीस करोड़ रुपए की बाइंग देखने को मिल रही है। दोनों में आपको यहाँ पे बाइंग देखने को मिल रही है, मतलब आप ये कह सकते हो कहीं ना कहीं साइडवेज आप बुलिश हो। बात करेंगे गाइस, जैसा कि मैंने कहा था कि मार्केट आज GAP UP ओपन होगा और इंपॉर्टेंट जो रेजिस्टेंस है कि अगर छब्बीस हज़ार को मार्केट ने तोड़ दिया परफेक्ट तरीके से तो मार्केट छब्बीस दो सौ का रेजिस्टेंस रहेगा। आज सुबह का वीडियो भी देख सकते हो, मेरे लेवल्स देख सकते हो, अभी लाइव प्रूफ के साथ दिखाऊंगा। तो यहाँ पे दोनों चीजें आपके लिए अच्छी है। अब बात करेंगे ग्लोबल मार्केट की। ग्लोबल मार्केट क्या कह रहा है भैया? ग्लोबल मार्केट, यूएस मार्केट जो यहाँ पे देखेंगे, यूएस मार्केट अभी बुलिश दिख रहा है, यूरोपियन मार्केट बस अभी क्लोज होने वाला है घंटे भर के अंदर, तो ये भी कहीं ना कहीं आपको बुलिश दिखाई दे रहा है। अगर अब मैं एशियन मार्केट की बात करता हूँ, एशियन मार्केट की बात करता हूँ तो एशियन मार्केट के अंदर भी यहाँ पे बुलिश दिख रहा है, लेकिन गिफ्ट nifty यहाँ पे मुझे जो दिखा रहा है गाइस वो है छब्बीस हज़ार तीन सौ तिरपन के आसपास। यहाँ पे आप देख सकते हो छब्बीस हज़ार तीन सौ तिरपन, तो यहाँ पे अभी साइडवेज दिखा रहा है, लेकिन गिफ्ट nifty छब्बीस तीन सौ के तिरपन के पास दिख रहा है। सो, सबसे पहले बात करते हैं टेलीग्राम चैनल की। जो भी यहाँ पे अपडेट आती है टेलीग्राम पे आपको मिल जाती है, जैसे कि डाउ जोन्स ओपन हुआ, अच्छा GAP UP ओपन हुआ आपको बताया, जीडीपी डेटा आया आपको बताया, मार्केट रिजेक्शन ले रहा है तीन बजे अट्ठाईस मिनट पे भी बता दिया, मार्केट में कहाँ पे लेवल्स कैसे प्लान करेंगे, ये सारी चीज़ें मैंने आपको तीन बजे ही वीडियो अपलोड करके बता दिया कि भैया कल के लिए हम क्या प्लानिंग कर सकते हैं। एडवांस वीडियो आपके लिए बना दिया, this is for advance learning support. Advance guys इतना सपोर्ट कोई नहीं करता है। इसी के साथ साथ हमने अपसाइड के जो लेवल्स थे गाइस, अपसाइड के जो लेवल्स थे परफेक्टली एक्टिव हुए। nifty का जो लेवल्स था हमारा कि भैया हम छब्बीस हज़ार चालीस के बाद ही अपसाइड जाएंगे, जो कि आपने देखा था एक अच्छा मूवमेंट इसके बाद में मिला था ऑलमोस्ट दो सौ पॉइंट के आसपास का। Bank Nifty की बात करता हूं चौवन हज़ार दो सौ।
के बाद यहाँ पे भी 200 पॉइंट के आसपास मूवमेंट आपको देखने को मिला। इसी के साथ साथ गाइस अपन nifty में, जो nifty के अंदर गाइस हमने प्लान किया था अपसाइड के लिए पच्चीस नौ सौ पचास का सी साइड 130 का जब चल रहा था, मैंने आपको बताया था 130, 135, 140, 60 चल रहा था। उस समय आराम से दो चार बार बाइंग जोन पे आया, बोले तो पेपर ट्रेड के लिए यहाँ पे आपको बताया, ओनली पेपर ट्रेड याद रखिएगा, this is for paper trade watching, educational support है गाइस। तो यहाँ पे बताया कि अभी के लिए स्कैल्पिंग है और वेट कर लेना भैया 10 बजे का, और 10 बजे तक सीटीसी रूल्स को फॉलो करते हैं, सीटीसी रूल्स को परफेक्टली फॉलो करते हैं। तो ये आपको बताया है गाइस, ओके। और यहाँ पे आपने देखा होगा तो ये यहाँ पे कम से कम गाइस साढ़े तीन सौ प्लस ये चला गया यहाँ पे, तो अच्छा यहाँ पे मूवमेंट देखने को मिला। और मॉर्निंग में दिया मार्केट धीरे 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 एक तरफा आप ही जा रहा था, एक तरफा आप ही जा रहा था। और इन द मनी की कॉल्स का प्रीमियम नहीं खाता है मार्केट, इन द मनी के कोई भी कॉल्स हो उसका प्रीमियम कभी नहीं खाता है। तो ये सब कुछ आपको बताया गाइस। उसके साथ साथ आपको गोल्ड्स के लेवल, लेवल्स दिए, हिट हुए, mid cap के लेवल्स दिए, हिट हुए। यहाँ पे ऊपर से गाइस आपको क्रूड ऑयल का लेवल दिया, क्रूड ऑयल को देखेंगे तो आपका माइंड खराब हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो क्रूड ऑयल का लेवल्स, क्रूड ऑयल का यहाँ पे आप लेवल दिया आपको अट्ठावन सौ चौबीस पे चल रहा था, और जैसे ही मार्केट में क्रूड ऑयल का लेवल हिट होता है अट्ठावन सौ चौबीस से सीधा गाइस मार्केट आता है भैया छप्पन सौ इकहत्तर, आता तो छप्पन सौ पचास पे है पर डायरेक्ट टारगेट देता है, अच्छा खासा टारगेट देता है। उसके बाद मैंने आपको गोल्ड्स का लेवल भेजा है, परफेक्ट ये टारगेट होता है। टारगेट होने के बाद एक मार्केट अच्छा सा एक और अपसाइड मूवमेंट करता है। मैंने स्क्रीनशॉट नहीं भेजा है पर टारगेट कंटिन्यू एक तरफा देता है, और एक तरफा देने के बाद यहाँ पर रीटेस्ट लेने के बाद और अप जाता है, उसके बाद रिवर्सल होता है। मतलब अच्छा मूवमेंट था। हर एक चीज़ यहाँ पे अपडेट देता हूँ। मॉर्निंग में आठ बजे अगेन वीडियो बनाता हूँ अगर कुछ भी नेगेटिव पॉजिटिव हो जाता है तो। तो इसीलिए अगर आपको ज्वाइन करना है हमारा टेलीग्राम तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वही हमारा ओरिजिनल टेलीग्राम है। कहीं ऐसी जगह पे आप नहीं फंसे हुए हो, कहीं ऐसी जगह पे आप कहीं ऐसी जगह पे अगर फंसे हुए हो, हो सकता है आप गलत टेलीग्राम पे ज्वाइन हो तो भैया उसे एग्जिट कर देना। जो मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है वही मेरा ओरिजिनल टेलीग्राम है, बाकी सारे नकली फेक है, याद रखिएगा। इस चीज़ को हमेशा याद रखना गाइज, कोई भी मेरे नाम से पैसा मांगता है तो उसे आपको नहीं देने हैं। तो इसी को देखते हुए सबसे पहले हम डेली टाइम फ्रेम पे डाउ जोन्स को देखेंगे। तो डाउ जोन्स एक हायर हाई हायर लो का एक प्लान चल रहा है डाउ जोन्स का, ओके। एंड क्रूड ऑयल को मैं देखूंगा तो क्रूड ऑयल यहाँ पे lower low lower high down trend दिखा रहा है crude oil, okay. Crude oil थोड़ा कमजोर यहाँ पे दिखाई दे रहा है। गोल्ड को अगेन देख लेते हैं, यहाँ पे देखो गाइस गोल्ड कंटिन्यू अपसाइड जा रहा है और अब हमारा ट्रेड भी अपसाइड का ही था। nifty की बात करता हूँ, nifty कंटिन्यू अपसाइड जा रहा है, कंटिन्यू एक रॉकेट की तरफ अपसाइड जा रहा है। दो दिन साइडवेज जरूर हुआ था मंडे ट्यूसडे को, और Bank Nifty की बात करता हूं तो Bank Nifty ने भी गाइस एक रीटेस्ट लेके आज ब्रेकआउट दिया है, तो कल कहीं ना कहीं मुझे पॉजिटिव वाइब नजर आ रही है। और मैं आरएसआई को देखूंगा, आरएसआई के भी ऊपर है, मूविंग दोनों 200 और ये यहाँ पे 18 दोनों मूविंग एवरेज से ऊपर चल रहा है, तो कहीं ना कहीं अपने की सारी स्ट्रेटजी जो है वो भी बुलिश बता रही है। अब मैं चलता हूँ गाइस इंडिया विक्स पे। इंडिया विक्स ना एक साइडवेज चल रहा है, डे टाइम फ्रेम पे देखता हूँ तो, लेकिन कहीं ना कहीं मैं आवरली टाइम फ्रेम पे आता हूँ, आवरली टाइम फ्रेम पे आता हूँ तो याद रखिएगा गाइस, एक छोटा सा आपको ना एग्जाम्पल बताता हूँ लर्निंग पॉइंट का। कोई भी चीज़ ना इस तरह से नहीं जाती, इस तरह से हमें एक इस तरह से सेटअप चाहिए, हमें इस तरह से सेटअप चाहिए। मार्केट कल GAP UP है, सबको पता है, कल फ्राइडे है, गेम चेंजिंग डे है, सेंसेक्स की एक्सपायरी है, सेंसेक्स की एक्सपायरी है, ज़्यादा लालच नहीं करना, रूल यही बनाने हैं, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। इंपॉर्टेंट बात यह है कि मार्केट यहाँ पे मॉर्निंग में मैं 15 मिनट पे आता हूँ तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। मैं लाइव आता हूँ आपके लिए एवरी डे। मार्केट में हम लाइव थे गाइज, और लाइव थे, धीरे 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 अपसाइड जाता, जैसे ही 26,000 का ये लेवल क्रॉस किया भाई हम तो एक्टिव हो गए, इस लेवल पे एक्टिव हो गए। अब गया मार्केट एक साइडवेज हुआ, फिर और अप जाता है मार्केट साइडवेज होता है। अभी आजकल, अभी मैंने सितंबर मंथ में देखा है भाई, मार्केट जब भी 2 बजे के बाद अपसाइड भागता है ना तो वो भागता ही रहता है, भागता ही रहता है, भागता ही रहता है। तो वहां पे ना आप यहाँ पे एसएल को ना सीटीसी का प्लान करना चाहिए, क्योंकि मार्केट जब तक भाग रहा है ना उसे भागने दो, कट मत करो। जैसे ही वो अपना सीटीसी खाए कट कर दो, 100 की चीज 150 पे आए उसे कट मत करो, वो 180 190 जाने दो। अगर वो 190 से अगर वापस 160 आ गया तो उसे कट कर दो। सीटीसी को प्रॉपर तरीके से फॉलो करो और ट्रायल एसएल आना चाहिए आपको, अदरवाइज आप नहीं कर सकते। मार्केट एक परफेक्ट तरीके से साइडवेज होकर ट्रेंड को फॉलो किया, फिर मार्केट हो सकता है साइडवेज होकर ट्रेंड को फॉलो कर ले। और गाइस अगर ये, ये मत सोचना, देखो पहली बात मार्केट GAP UP ओपन हो रहा है, ठीक है ना, गैप डाउन का कोई चांस नहीं है। अगर साइडवेज हो भी जाता है, देखो फ्राइडे है, गेम चेंजिंग डे है, अगर साइडवेज हो भी जाता है तो ये ट्रेंड लाइन आपका सपोर्ट है, मतलब 26,150 का आपका सपोर्ट है इंपॉर्टेंट। और 26,150 तोड़ेगा तो अपना सीधा भैया 26,000 का एक डाउन साइड का टारगेट आ जाएगा। ये nifty के लेवल्स रहेंगे, तो घबराने की कोई बात नहीं है। और बीटीएसटी के लिए यही बोला कि भैया हेजिंग बना के ही जा सकते हैं। नेक्स्ट अप साइड के लिए टारगेट जो है nifty के, nifty ने जो क्लोजिंग दी है वो यहीं पे ही दी है गाइस। यहाँ पे ये फेक दिख रहा है, बट यहाँ पे बाहर देखो ना 26,216 पे आपको क्लोजिंग देखने को मिली है। तो यहाँ से अगर मैं बात करता हूँ तो nifty कम से कम गाइस एक यहाँ पे एक अच्छा मुझे GAP UP देखते हुए नजर आ रहा है। एज पर फिबोनाची मेरा लेवल ये है कल के लिए गाइस, मेरा ये लेवल्स ये रहेगा, ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं 135 पॉइंट के आसपास मेरा अपसाइड का ये एक लेवल्स मुझे नजर आ रहा है। अगर ये अचीवमेंट हो जाता तो कल मजा आ जाएगा गाइस। ओके, अपसाइड के लिए ये लेवल्स रखेंगे, रिवर्सल भी देखने को मिलेगा, अपसाइड भी देखने को मिलेगा और इस ट्रेंड लाइन को प्रॉपरली फॉलो करेंगे। वी आर बुलिश और अभी अपन एज पर आरएसआई भी अपन थोड़े से बुलिश है, बट ओवरबोट भी यहाँ पे मार्केट दिखा रहा है, तो हल्की सी सेलिंग आएगी ना तो बड़ी फास्ट गिरावट भी देखने को मिल सकती है।
तो क्विकली मूवमेंट रहेगा, स्कैल्पिंग मूवमेंट रहेगा, इस चीज को ध्यान में रखना। ओके गाइस, अब बात करते हैं Bank Nifty की। Bank Nifty इतना साइडवेज होता है गाइस, इतना साइडवेज होता है, और इस साइडवेज होने के बाद में एक लास्ट में ब्रेकआउट देता है। जो हमने लेवल्स बनाया था परफेक्टली एक लेवल्स का ब्रेकआउट देता है, और ब्रेक ब्रेकआउट भी इतना खतरनाक देता है गाइस। एज पर फाइव मिनट यहाँ पे एंट्री कर सकते हो, पंद्रह मिनट पे आपको एंट्री प्लान नहीं मिली है। ओके, और ये बुलिश था, कहीं ना कहीं हम कहेंगे कि ये Bank Nifty काफ़ी बुलिश था गाइस। एक ये आ, आ, इस तरह से चार्ट पैटर्न में चल रहा था आ, bank Nifty. Okay, and range से बाहर निकला है। कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं कि मार्केट जो क्लोजिंग हुआ है चौवन तीन सौ पिचहत्तर, आपको दिख रहा होगा दो सौ इक्यासी गिरते हुए, लेकिन आपका मार्केट यहीं पे क्लोज हुआ है, यहीं पे क्लोज हुआ है। तो मेरा फर्स्ट लेवल है गाइस चौवन हज़ार पाँच सौ का पावरफुल रेजिस्टेंस है, ठीक है ना। उसके बाद सेम ऐसे ही 200 200 पॉइंट के लेवल्स रहेंगे, 200 200 पॉइंट के लेवल्स रहेंगे। उसी के बाद मैं अपसाइड जाऊंगा। तो मैं यहाँ पे ना सिंपल चीज़ है, मुझे यहाँ पे फिबोनाची को यूज़ करना पड़ेगा। फिबोनाची को मैं भैया लूँगा कि भैया फिबोनाची मुझे क्या सपोर्ट करता है। तो एज पर फिबोनाची मेरे ये इंपॉर्टेंट लेवल्स है, इंपॉर्टेंट जो लेवल्स है गाइस यहाँ पे है, और पहला जो रेजिस्टेंस है वो 500 पे ले आता हूँ। ओके गाइस, तो ये यहाँ पे लेवल्स हैं Bank Nifty के लिए, ठीक है ना। 500 को टूटेगा सीधे यहाँ पे आएंगे, और 900 पे भी मार्केट नाटक करता है तो इसे भी हम करेंगे, और ये अपना राउंडिंग नंबर है, ठीक है गाइस। तो अपसाइड के लेवल्स हमारे बन चुके हैं, ओके बन चुके हैं। 500 का लेवल तोड़ेगा तो हम अपसाइड जाएंगे, जो कि हमारा पहला टारगेट जो रहने वाला है ऑलमोस्ट 200 पॉइंट के आसपास रहेगा। 250 पॉइंट दिखा रहा है, ज़्यादा लालच नहीं करेंगे। और अपसाइड के लिए गाइस मैक्सिमम क्वांटिटीज प्लान नहीं करेंगे कभी भी, याद रखिएगा, क्योंकि अपन ऑल टाइम हाई पे हैं। छोटी क्वांटिटी से बड़ा प्रॉफिट मिल जाए अच्छी बात है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। ओके गाइस, अब हम बात करेंगे अब हम बात करेंगे कि मार्केट अगर जोन में आ जाता है तो पहला जो सपोर्ट है अपना, पहला सपोर्ट जोन है गाइस वो यहीं पे ही है। पहला सपोर्ट जोन है जो हमारा चौवन हज़ार दो सौ के आसपास रहने वाला है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। पहला सपोर्ट हमारा यहीं पे ही है, चौवन दो सौ, चौवन दो सौ का लेवल तोड़ेगा तो अपना इंपॉर्टेंट जो जोन है गाइस चौवन हज़ार पे आ जाएंगे, ये अपना वापस टारगेट आ जाएगा, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। और उसके बाद में जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वो यहाँ पे है। ओके गाइस, उसके बाद में जो अपना और भाई मार्केट गिर जाता है तो ये आपका 200 मूविंग एवरेज, यहाँ पे भी 500 का तिरपन पाँच सौ और यहाँ पे चौवन पाँच सौ, ये एक रेंज है आपकी Bank Nifty की। जिधर भी मूवमेंट आएगा मैं तो आप लोगों के साथ हूँ, क्या करना है क्या नहीं करना है, हर एक चीज़ के लेवल्स दूंगा, लाइव में रहूँगा, तो घबराने की कोई बात नहीं है। फिर nifty का सेम सिनेरियो रहने वाला है आपका, कोई चेंज नहीं है। जैसा Bank Nifty जाएगा वैसे ही फिर nifty में जाएंगे अपन। mid cap nifty सेम वही है गाइस, जैसा अपना मार्केट, सारा मार्केट GAP UP होगा तो ये कौन सा गैप डाउन हो जाएगा, तो इसके लेवल्स भी वही हैं। ओके, मॉर्निंग में आपको अपडेट मिल जाएंगे और इन्हीं लेवल्स पर ट्रेड करना है। आप भी ऐसे लेवल्स बना लेना ताकि आप भी सीख जाओगे। ओके, इंपॉर्टेंट बात यह कि भैया सेंसेक्स क्या करने वाला है, सेंसेक्स क्या करेगा कल सेंसेक्स, तो ये है इंपॉर्टेंट सेंसेक्स के लेवल्स। तो मैंने यहाँ पे सेंसेक्स धन में लेवल्स बनाए थे, चलो अपन इसी के अंदर लेवल्स बनाएंगे। पहले हम जाएंगे फिबोनाची पे, एज पर फिबोनाची टूल्स हम लेवल्स निकालेंगे कि भैया अपसाइड का जो लेवल्स है ये बता रहा है छियासी हज़ार चार सौ पचास का, उसके बाद में जो बता रहा है eighty seven two hundred eighty five. Okay, तो इतना मार्केट तो भाग नहीं सकता। फिबोनाची जो मुझे दिखा रहा है वो जहां पे मार्केट क्लोजिंग हुआ ना गाइस, वो यहाँ से अभी मुझे जो दिखा रहा है पहला जो लेवल है गाइस साढ़े सात सौ पॉइंट का लेवल है, ऑलमोस्ट आप कह सकते हो थाउजेंड पॉइंट के आसपास, क्योंकि यहाँ पे मार्केट एक सपोर्ट बना सकता है यहाँ पे आके 200 पॉइंट के आसपास। एक ट्रेंड लाइन भी यहाँ पे छोटे टाइम फ्रेम पे अगर देखते हैं तो कहीं ना कहीं एक ट्रेंड भी बन रही है। तो पहले अपना मार्केट ट्रेंड को सपोर्ट करता है, ट्रेंड को तोड़ेगा तो ही अपन डाउन जाएंगे, अदरवाइज डाउन जाने की हम गलती नहीं करेंगे। और इंपॉर्टेंट सपोर्ट हमारा यही रहने वाला है, इंपॉर्टेंट सपोर्ट हमारा यही रहने वाला है। अपन 500 भी कर सकते हैं राउंड नंबर लेके। ओके गाइस, और मार्केट ने जो क्लोजिंग दी है वो एट फाइव एट हंड्रेड को पावरफुल इसने रेजिस्टेंस माना है। ओके, अप साइड के लिए पहला जो टारगेट है वो 86,000 का रहेगा, सेकंड रहेगा 86,200 का। ये अपने अप साइड के लिए लेवल्स रहेंगे। और उसके बाद गाइस बड़े टारगेट से इसके बीच में भी 200-200 पॉइंट के लिए लेवल्स रखेंगे। मान लो कि मार्केट रिजेक्शन कर देता, GAP UP ओपन होते ही गैप फिलिंग कर दिया, कुछ भी कर दिया, जैसा nifty करेगा वैसे यही करेगा, तो अपने का इस इंपॉर्टेंट जो सपोर्ट है एट फाइव टू हंड्रेड का इंपॉर्टेंट सपोर्ट मुझे जो नजर आ रहा है यहाँ पे रहेगा। ओके, उसके बाद में 85,000 राउंड नंबर है गाइस, 85,000 कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है, राउंड नंबर है। और कहीं ना कहीं आज की जो ओपनिंग है उसको भी अपन लेवल्स मार्क कर सकते हैं, ठीक है। छोटा लेवल है but levels is levels. Okay guys, तो यहाँ पे अपना एक सपोर्ट जोन इंपॉर्टेंट नजर आ रहा है, 200 ईएमए को भी अपन चाहे तो कर सकते हैं। तो ये लेवल्स हैं अपने सेंसेक्स के। बाकी HDFC bank closing का टाइम सपोर्ट नहीं किया, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। आईसीआईसीआई और एचडीएफसी दोनों ने क्लोजिंग का टाइम सपोर्ट नहीं किया। अगर कल ओपनिंग में सपोर्ट करता है तो आपको अच्छा GAP UP देखने को मिलेगा। बट यही है कि डाउ जोन्स अभी डाउ जोन्स अभी गाइस यहाँ पे डाउन नहीं होना चाहिए। आप यहाँ पे देख रहे हो ग्लोबल मार्केट के अंदर जो आपका गिफ्ट nifty है गाइस वो छब्बीस हज़ार तीन सौ चालीस में चल रहा है। यहाँ पे नेगेटिव भले ही दिखा रहा है लेकिन 340, या तो nifty या तो nifty GAP UP हो कल या फिर ये डाउन आए। Okay guys, thank you.